स्वागत है आप सभी का रासु की रसोई में। तो आज बनाएंगे मटर और दूध की सब्जी, जो कि खाने में बेहद ही टेस्टी लगती है, कोई शाही पनीर से कम नहीं लगती। तो चलिए बनाना करते हैं स्टार्ट। तो ये ली है मटर मटर को पानी में उबाल लिया था। आपको ऐसी कच्ची मटर नहीं डालनी है, इसे पानी में उबाल लेना है, क्योंकि मटर फिर पकती नहीं है, बाद में बहुत टाइम लगता है। ये लिए है मखाने, आप मखाने डाल भी सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। ये लिए हरी धनिया, ये है प्याज पिसी हुई, ये लिया है एक कप दूध। आपको ऐसे ही दूध लेना है, थोड़ा गाढ़ा सा, बहुत पतला नहीं होना चाहिए दूध। ये देखिए, क्योंकि हम सब्जी में पानी ऐड नहीं करेंगे, दूध ही डालेंगे। ये लिए पिसे हुए दो टमाटर, ग्रेट किया हुआ अदरक, हरी मिर्च और ये है कुछ मसाले। तो ये है सौंफ, काली मिर्च, लाल खड़ी मिर्च, बड़ी इलायची, जीरा, तेज़पत्ता। ये है कसूरी मेथी, तो ये भी इसमें ऐड करेंगे। और इसके लिए लेंगे शाही पनीर मसाला। तो आपको इतनी चीज़ें लेनी है सब्जी बनाने के लिए। तो चलिए सब्जी बनाना करते हैं स्टार्ट बिना देरी किए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे हमारी तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो रख दी है कढ़ाई, इसमें डालेंगे सरसों का तेल। जो सब्जी वाली चम्मच होती है ना, उससे आपको दो बड़े चम्मच तेल डाल देना। आप डालेंगे इसमें सूखे मसाले, ये गर्म हो गया था तेल, तो आपको सारे मसाले एक साथ ही डाल देने। अब डालेंगे ग्रेट किया हुआ अदरक। आप अदरक लहसुन का पेस्ट आता है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। हमने प्याज के साथ इसमें अदरक भी पीसा है, हरी मिर्च और लहसुन को साथ में पीस लिया था। अब करेंगे इसमें हरी मिर्च ऐड। अब प्याज को अच्छे से भूनना है, प्याज जल्दी भुन जाए तो हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा नमक। नमक डाल देते हैं ना, तो नमक डालने से प्याज बहुत ही जल्दी भुन जाती है, पिसी हुई प्याज। वैसे बहुत टाइम लगता है। ये देखिए तेल छोड़ दिया है प्याज ने। अब डालेंगे इसमें टमाटर। अब टमाटर को भी अच्छे से भूनना है प्याज के साथ। अब इसमें ऐड करेंगे मसाले, तो इसमें कर देंगे पहले लाल मिर्च पाउडर ऐड, क्योंकि इसमें कलर अच्छा आ जाएगा तो आपको लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच पहले ही ऐड कर देनी है। इसमें डाल देंगे मटर। ये मटर उबाल के लिए थी, तो आपको उबाल के ही लेनी है। इससे सब्जी झटपट भी बन जाती है और टाइम भी नहीं लगता, नहीं तो मटर पकने में ही बहुत टाइम लग जाता है। अब डाल दिए धनिया पाउडर एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी। हल्दी आपको बिल्कुल थोड़ी सी डालना है। डाल दिया है नमक। अब डालेंगे इसमें पनीर मसाला। कुछ पनीर मसाला पहले डाल देंगे, कुछ डालेंगे बाद में। अब मसाले को अच्छे से भूनना है। जितना अच्छा मसाला भुनेंगे ना, उतना ही अच्छा मसाले में सब्जी में टेस्ट आएगा। अब डाल देंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी, ये क्रश करके डालेंगे हाथों में, इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ जाती है। मसाले में करेंगे पानी ऐड, क्योंकि मसाला भूनेंगे अच्छे से, पानी डालेंगे तभी मसाला अच्छे से भुनेगा।
मसाला जब तक भूनना है, जब तक ये मसाले से तेल ना अलग हो जाए। ये देखिए, दूध आपको इतना ही गाढ़ा लेना है कि इसमें ऊपर मलाई सी पड़ने लगे। बहुत पतला दूध नहीं लेना है, तभी सब्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी। ये देखिए, मसाला भी भुन चुका है। अब करते हैं इसमें दूध ऐड। तो ये डालेंगे डेढ़ कप दूध। एक कप डाल दिया, अब डालेंगे इसमें आधा कप। अब इसे तुरंत चलाना स्टार्ट कर देंगे, नहीं तो दूध फटने का डर रहता है। तो बस इसे चलाते हुए थोड़ी देर, एक से दो मिनट तक चलाते हुए पकाएंगे और इसे रख देंगे ढक के पकने के लिए। ये देखिए, पाँच मिनट हो गए हैं पकते पकते, इसमें खौल आने लगी है। अब इसे और चलाएंगे। ये सब्जी थोड़ी थिक सी ना हो जाए तब तक सब्जी को पकाना है। अब इसमें करेंगे मखाने ऐड। मखाने आपको शुरुआत में नहीं डालने हैं, आपको लास्ट में ही डालने हैं मखाने। अब रख देंगे ढक के पाँच मिनट पकने के लिए। बस इतने में ही सब्जी पक जाएगी। तो ये देखिए, सब्जी अब थिक हो चुकी है। तो इसमें करेंगे अब थोड़ा सा लास्ट में गरम मसाला ऐड। ये आपको लास्ट में भी कर देना है, जिससे सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो आपको सब्जी को इतना ही पकाना है जब तक ये बिल्कुल थिक ना हो जाए। अब कर देंगे इंडक्शन बंद। सब्जी पक चुकी है, इसमें डालेंगे हरी धनिया। तो है ना कितनी इजी सब्जी, और खाने में तो बिल्कुल शाही पनीर की तरह लगती है। और आपको इसमें काजू, बादाम, किशमिश कोई भी डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको ये खाने में ऐसी बहुत टेस्टी लगेगी। आप एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। तो आपको हमारी सब्जी की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कर दीजिए। और खाइए गर्मा गर्म मटर दूध की सब्जी। आपको मखाने नहीं डालना तो आप स्किप कर सकते हैं। ये देखिए, हो गई है ना बिल्कुल गाढ़ी शाही पनीर की तरह। तो आप भी बनाइए बचे हुए दूध से और सब्जी का एंजॉय लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।